नमस्ते दोक्टर नमस्ते आये बैठी थेंक यू बोली कैसे आना हुआ वो कुछ शला ले थी आप चाहिए आपको चलिए मैं बाहर में आता हूं अरे बैठी आप मुझे बताईए शर्माइए नहीं बैठी बैठी बताईए मुझे क्या बात है कैसे बता हुआ समझ में या रहा है देखिए मैं एक डॉक्टर हूँ और आप मुझे से खुल के बाते गर सकते हैं इसलिए आपनी प्रोब्लम मुझे बढ़े जिजग हो के मुझे बताईए कि क्या प्रोब्लम है आपकी और ये अपने गर्दन पर क्या हुआ है कुछ नहीं यही तो प्रोब्लम है क्या प्रोब्लम है दिखाएंगे अपोजी दिखाता हूं लेकिन मैं दोटर एक्षि बीना मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूं अब यह हमारा प्यार नाय नाय बनाए और मेरी फैंली बहुत इस्ट्रिक हैं उस लड़की ने ना मालब मैं र ज़िए इसका कोई खास एलाज तो है नहीं लेकिन का आपको अकसर यह निशान पड़ जाते हैं वो कभी-कभी हो जाता है ना जोश्मा जाते है तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको कोई इसकिन प्रोब्लम हो दो ब्रोल मुझे कोई प्रोब्लम नहीं है वो बस रात को निशान फिजिकल करते वक्त पड़ जाते हैं लेकिन उतना डरने की कोई जरूरत नहीं है यह निशान वैसे चले जाते हैं लेकिन इतना गहरा निशान पर डोक्तर मैं फैमिली में अगर यह देख लिए तो मैं तो कया तो आप किसी भी तरीके से कुछ भी दवाई बताया इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है जिसे आप इतने डर रहे हैं जीजग रहे हैं ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है अक्सर निसान सेक्स करते वक्त पड़ जाते हैं लेकिन ठीक है फिर भी वैसे तो इसका अगर गरम पानी से आपना हैंगे थोड़ी सिकाई होगी तबी ठी हो सकता है लेकिन आपको बहुत जल्दी है इसके लिए मैं आपको कुछ मैडिसन लिख देती जुझ थीक है और अब करते वक्त हमेशा ध्यान रखिए कि इसकिन पर इस तरह की कोई निशान ना ही ठीक है क्योंकि अक्सर होता है मैंने देखा है लेकिन निशान पड़ते है लेकिन इस तरीके कितन नहीं जो अभी इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा बलके जो मैं आपको क्रीम लिख कर दे रही हूं वैसे तो यह दो तिन दिन में अपने आप खतम हो जाते हैं दो दिन या तीसरे दिन यह निशान आपको नजर नहीं आएंगे लेकिन आपने अभी बताया कि मुझे घर जाना है थोड़ा सा प्रोब्लम है फैमली है तो उसके लिए मैं आपको ट्यूब लिख रही हूं तो उससे आपके दो तिन दिन में निशान पूरी तरह चले जाएं और साइड इफेक्ट तो इसका खैर कुछ नहीं है बाकी गवरानी जैसे कोई बाग नहीं है डोक्तर एक सवाल मैं पूछा चाहता हूं पूछी प्लीज आप इस बात का बुरा उत्मा नहीं नहीं आप बताईए बताईए आपको तो यह पताई कि निशान यह कैसे पड़े हाँ अब मैं आगे से क्या करूं कि ऐसे निशान ना पहूर हम लोग इंज्वाइबी करें देखिए क्या होता है कि जो गौरे लोग होते हैं जिनका बहुत वाइट कलर होता है उसमें अक्सर हाथ पकरने से यहाथ को इस तरह है चुने से भी कईवा निशान पड़ जाते है यह कोई बहुत बड़ी मेजर प्रोब्लम नहीं है लेकिन आप एटियात रखें जादा अच्छा रहेगा क्योंकि आप मजा कमुद्दा ना बने क्योंकि आप कहना चाहिए जब भी आप फिजिए करें तो नोर्मली हाँ नोर्मली करें इस तरह का आरकत ना करें वैसे यह क्यों फुटें वह जल्दी पड़ते ज्यादा आई देपें ठीक है जी किके टोपिए ताइट हैंक यू थिश्य सोबच थांक यू थैंक यू